यूएस कमेटी ने एक रिपोर्ट तैयार की कि इमिग्रेंट्स लोग जो है वो भारत में सबसे ज़्यादा चार लाख छप्पन हज़ार के आसपास हैं और ये जो लोग हैं ये दूसरे दूसरे कंट्रीज़ के हैं जहाँ पे रिलीजियस प्रोसिक्यूशन हुआ है। अभी बांग्लादेश, पाकिस्तान, म्यांमार से ज़्यादातर ये लोग भारत में आए थे और इनका वहाँ पे जो भी इनका अपना प्रॉपर्टी एसेट था वो सारा इनका वहाँ पे छीन लिया गया था। इनके पास रहने का कोई साधन नहीं था और इस वजह से ये रिफ्यूजी हो गए। बस एक प्रोपेगेंडा के तहत इन्होंने गलत उनको फीड कर दिया कि आखिर यह कानून आपके खिलाफ है और क्यों है। उन लोगों ने जो चीज़ें जो मीडिया के माध्यम से, मैं कुछ मीडिया <coughs> में आए खबरों का और कुछ जो एक्टिविस्ट है उनके स्टेटमेंट को मैं जिक्र करना चाहता हूँ। सबसे पहले मैं असदुद्दीन ओवैसी का नाम लूँगा। उन्होंने यह कहा कि यह कानून एक तरीके से मुसलमानों के खिलाफ है और यह कानून जो है उनको भगाने का एक साजिश है। अगर यह लागू हो जाएगी तो मुसलमानों का यहाँ से पलायन हो जाएगा। उन्होंने इस तरीके से उनको फीड किया। 1990 में भारत सरकार ने एक ड्राफ्ट तैयार की, शरणार्थियों के लिए एक कानून होगा, और जो वर्तमान सरकार है वो इस विषय पे उन्नीस सौ छियानवे से काम कर रही है। उनका एजेंडा रहा है कि हमें ऐसे कानून लाने हैं। यह कानून बनाने के लिए उनको मैंडेट दिया, उनके एजेंडा में था। तो विरोध जिन लोगों को करना है वो तो एक एजेंडा के तहत करेंगे, लेकिन जो सरकार ने यह कानून लाया उनके एजेंडे में यह कानून था। इस कानून को स्ट्रांग कैसे बनाया जाए और इस कानून को चैलेंज ना कर पाए, इसलिए भारत सरकार ने क्या रेमेडीज़ अख्तियार किए। भारत सरकार ने इस कानून को पूरी संवैधानिक प्रक्रिया से पास करवाया। पहले लोकसभा में पास हुई, फिर राज्यसभा में गई, फिर उसके बाद राष्ट्रपति के पास गया, फिर यह कानून बना। और भारत सरकार ने इसको सेवन शेड्यूल में डाल दिया ताकि इस कानून को चैलेंज ना किया जा सके। लेकिन सुप्रीम कोर्ट में बंच ऑफ पिटिशंस फाइल हुए, करीब करीब साठ पिटिशंस जो है डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविस्ट ने फाइल किया। उन्होंने चैलेंज किया कि यह कानून जो है डिस्क्रिमिनेटरी है और ये जो बेसिक स्ट्रक्चर है हमारे संविधान का उसके खिलाफ है। आखिर बेसिक स्ट्रक्चर हमारे संविधान का क्या कहता है? बेसिक स्ट्रक्चर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का यह कहता है equality before law. Equality before law, आखिर इक्वलिटी बिफोर लॉ किसकी होगी? इक्वलिटी बिफोर लॉ उसकी होगी जो भारत का नागरिक है।
आखिर जो भारत का नागरिक है ही नहीं, उसकी इक्वलिटी बिफोर लॉ हिंदुस्तान में एक इंटरनेशनल लॉ, जो इंटरनेशनल कन्वेंशन है, उसके अकॉर्डिंग होगी। अब हिंदुस्तान का अगर वो नागरिक ही नहीं है तो उसको इक्वालिटी कैसे मिलेगी? तो पहले इक्वालिटी देने के लिए अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन उनको भारत का नागरिक बनाना ज़रूरी था और इसीलिए भारत सरकार ने उनको ये राइट्स दिए। जब से यह कानून लागू हुआ, पूरे हिंदुस्तान में कितने डिबेट्स, कितने आर्टिकल्स, कितने कमेंट्स आए और अगर 10 परसेंट अगेंस्ट में तो 90 परसेंट फेवर में। लेकिन जो बेसिक प्रिंसिपल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है कि आखिर इस कानून को लाने की ज़रूरत क्यों पड़ी हिंदुस्तान, तो उसके पीछे ये मोटिव रही कि जो परसिक्यूशन हुए हैं उन परसिक्यूशन में लोगों के जो राइट्स गए हैं उनको हम कॉन्स्टिट्यूशन के दायरे में लाकर उनको राइट्स दें। और ना ही हिंदुस्तान में रहने वाले किसी मुसलमान की नागरिकता पे इस कानून से कोई फ़र्क पड़ता है और ना ही उनकी कोई नागरिकता छीनी जाएगी और ना ही ऐसी कोई चीज़ इसमें लिखी गई है। इस कानून की अमेंडमेंट जो सेक्शन टू में की गई है उसमें ये क्लियरली लिखा हुआ है कि अफ़गानिस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान, इन तीन देशों से भारत में जो लोग 31 दिसंबर 2014 तक या उससे पहले भारत में आए उनको भारत सरकार प्रोसीजर के तहत नागरिकता देगी। उनको ये भी नहीं है कि कोई रिफ्यूजी है, कोई आ गया, उनको सीधी नागरिकता दी जा रही है। इस तरीके से एक प्रोसीजर, प्रोसीजरल है कि प्रोसीजर के तहत उनको लॉ नागरिकता दी जाएगी। लेकिन इन सब चीज़ों को बताने के बजाय केवल एक एजेंडा के तहत यह बता देना कि यह कानून जो है एक कम्युनिटी के खिलाफ है, ये कहीं ना कहीं एक तरीके से आप प्रोपेगेंडा के तहत किया जा रहा काम कह सकते हैं। भारत के पूर्व सॉलिसिटर जनरल ने इस कानून के ऊपर साफ कहा कि यह कानून जो है किसी भी कंडीशन में आर्टिकल 14 का वायलेशन नहीं करता। आर्टिकल 14 में इक्वालिटी की जो बात है उसका वायलेशन नहीं करता है। उसके बाद भी इस कानून को एक इंटरप्रिटेशन, आप कह सकते हैं कि इंटरप्रिटेशन उन लोगों ने गलत दिया, क्योंकि जिन लोगों ने इस कानून को इंटरप्रेट किया उनके बीच में जिनको पूरी समझ नहीं थी उनको उन्होंने ऐसा समझा दिया कि ये कानून आपके खिलाफ है। इंटेलिजेंस एजेंसीज है वो भारत सरकार को लगातार बता रही थी कि भारत में इलीगल माइग्रेशन बहुत ज़्यादा हो रही है और इस इलीगल माइग्रेशन को रोकने के लिए एक स्ट्रिंजेंट स्ट्रॉन्ग कानून की ज़रूरत है और वह कानून ऐसा होना चाहिए कि एक जो एग्जिस्टिंग जो हिंदुस्तान में ऑलरेडी रह रहे हैं, एटलीस्ट उनकी आइडेंटिटी प्रॉपर हो, उनके बारे में पता चल पाए कि ये लोग, इतने लोग यहाँ पे रह रहे हैं और उनके प्रॉपर डिटेल्स भारत के पास हो और उस डिटेल्स के आधार पे ही भारत सरकार जो है यह तय कर सकेगी कि कितने लोग भारत में किस कंट्री से आके किस कास्ट, किस कम्युनिटी के रह रहे हैं। और जो इसमें विवाद हुई कि यह एक रिलीजियस चीज़ को ध्यान में रखते हुए रिलीजियस आधार पे यह कानून बनाया गया, उसमें भारत को अगर आप छोड़ दें तो भारत के जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं उसमें किसी कंट्रीज़ में ऐसा कानून नहीं है कि जहाँ पे किसी दूसरे कम्युनिटी के लोग जाके उतनी आज़ादी से रह सकते हैं। आप अगर पाकिस्तान की ही बात करें तो वहाँ पे हिंदुओं की जो स्थिति है, जैन्स की जो स्थिति है, सिख की जो स्थिति है, वो बहुत दयनीय है। वहाँ ये स्थिति है कि वहाँ पे हिंदू शादी भी अपनी मर्ज़ी से नहीं कर सकते। यहाँ तक कि चाइना में पाकिस्तान से ही लड़कियाँ शादी के लिए भेजी जाती है। एक इंटरनेशनल मीडिया की रिपोर्ट भी है कि अभी पिछले केवल एक वर्ष में पाकिस्तान से करीब दस हज़ार लड़कियाँ चाइना में केवल शादी और प्रोस्टिट्यूशन के लिए भेजी गई। तो ये वहाँ पे उनका रिलीजियस आधार पे इतना ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन है कि जो उनके राइट्स हैं वो भी नहीं मिल पाते। और भारत प्रारंभ से ही, भारत आज से नहीं, भारत सदियों से ही शरण देता रहा है। और भारत में पाकिस्तान के पहले से भी बहुत से नागरिक हैं जिन्होंने लीगल तरीके से भारत की नागरिकता ली है, जो एक प्रोसीजर को फॉलो करके उनको नागरिकता दी गई, उनके नागरिकता के ऊपर यहाँ तक कि हिंदुस्तान में रह रहे एक कम्युनिटी के लोगों ने भी सवाल किया, जबकि उनको ये समझना चाहिए कि आखिर जो मुस्लिम पाकिस्तान से आके हिंदुस्तान में शरण मांग रहा है उनको भारत नहीं मना कर रहा है। तो अगर भारत पाकिस्तान से आए शरणार्थी हिंदू, जैन, सिख, पारसी और क्रिश्चियन को अगर नागरिकता दे रहा है तो वो क्यों विरोध कर रहे हैं? इसका कहीं ना कहीं एक तरीके से आप देखें तो ये पता चलता है कि रिलीजियस आधार पे ही इस कानून का विरोध किया जा रहा है, जो कि बिल्कुल गलत है। और इस कानून में कहीं पे भी रिलीजियस आधार पे ये चीज़ें नहीं डिसाइड की गई है। वहाँ तो उस जिस कंट्री से आए लोगों को नागरिकता दी जा रही है, उस कंट्री में उस कम्युनिटी को तो ऑलरेडी उनके फंडामेंटल राइट्स आ रहे हैं उनके, लेकिन जो वहाँ से आए हैं इसके मतलब उनको वहाँ पे राइट्स नहीं मिल रहे थे इसलिए यहाँ पे आए। तो जो लोग वहाँ ऑलरेडी रह रहे हैं उनके लिए हिंदुस्तान में विरोध करना कोई एक अच्छी आप नहीं कह सकते हैं कि एक कानूनी प्रक्रिया के तहत या एक अच्छे तरीके से की जा रही है, यह एक एजेंडा के तहत की जा रही है, क्योंकि हिंदुस्तान में इस कानून के ऊपर जिस तरीके से सवाल उठाए गए और कुछ लोगों ने ही सवाल उठाए, वो कहीं ना कहीं एक आप कह सकते हैं कि एक टारगेटेड था और उनको इस कानून की समझ नहीं थी। इस कानून से किसी भी मुस्लिम की नागरिकता नहीं जाती, ना ही उनसे कोई सवाल पूछा जाएगा। केवल और केवल वैसे शरणार्थियों को नागरिकता दी जा रही है जो उस कंट्री से आए जहाँ पे उनका धार्मिक आधार पे शोषण हो रहा था। मैं अगले अंक में एनपीआर और एनआरसी के बारे में अपने चैनल के माध्यम से डिस्कस करूँगा और मैं ये कोशिश करूँगा कि मैं वैसे सब्जेक्ट्स, वैसे लीगल विषय आपके पास लेके आऊँ जिससे जो बदलाव हो रहे हैं कानून में और नए-नए कानून देश में आ रहे हैं, जिससे लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिल सके और उनको सटीक और सही जानकारी मिल सके। धन्यवाद।